बॉडी बनाने के लिए अच्छी डाइट प्लान का होना बहुत ही जरूरी होता है यदि आप शाकाहारी है तो आपको देसी वेजिटेरियन डाइट प्लान की जानकारी होना चाहिए अगर आप बॉडी बनाना चाहते है लेकिन जिम जाने के लिए आपके पास समय नहीं है तो यहां दी गई देसी वेजिटेरियन डाइट आपकी मदद कर सकती है अपनी मान स्पेशियों के निर्मान के लिए सबसे महत्वपूर्ण अपने आहार में पोशक तत्वर और प्रोटीन होना चाहिए जो कि आप शाकाहारी आहार से भी सरलता से प्राप्त कर सकते है आए शाकाहारी लोगों के लिए देसी वेजिटेरियन डाइट प्लान के बारे विस्तार से जानते है देसी वेजिटेरियन डाइट प्लान क्या है? सामान्य तोर पर हमारे घर में डेली बनने वाले खाने को ही देसी डाइट कहा जाता है इस डाइट में प्रोटीन, विटामिन्स, काबोहाइडरेट, मिनरल्स और हेल्दी फेट होता है मस्कुलर बॉडी बनाने के लिए इन सभी चीजों की जरूरत होती है आपको मान्स पेशियों के निर्मान के लिए ऐसे खाध्य पदार्थों का सेवन करना है जिसमें यह सभी पोशक तत्व उपलब्ध हो आए मस्कुलर बॉडी के लिए शाकाहारी आहार के बारे में जानते है मस्कुलर बॉडी डाइट प्लान मिथक अधिकांच लोग जो बॉडी बनाना चाहते है उनको लगता है कि शाकाहारी भोजन करके बॉडी को नहीं बनाया जा सकता बॉडी बिल्डिंग के लिए मासाहारी भोजन करना जरूरी होता है यदि आपको भी ऐसा लगता है तो आप गलत है बॉडी को किसी भी किसी भी डाइट प्लान से बनाया जा सकता है बस उसमें वेपोशक तत्व होने चाहिए जो मांस्पेशियों के निर्मान में मदद करे बॉडी बनाने के लिए आपके भोजन में जरूरी निूट्रियंट्स होना चाहिए प्रोटीन हम भारती अकसर मानते हैं कि हाई प्रोटीन डाइट किड्नी के लिए खतरनाक है इसी वज़े से हम अपने आहार में प्रोटीन को पूरी तरह से अंदेखा कर देते हैं लेकिन एक शोध के मताबिक उच्च प्रोटीन आहार और हृदे रोग के बीच कोई संबंध नहीं है यहां तक कि इसका सेवन करने से किड्नी को भी कोई नुकसान नहीं है बलकि उच्च प्रोटीन आहार स्वस्थ व्यक्तियों एथलीटों के लिए बहुत अच्छा है काबोहाइडरेट अपनी मन स्पेशियों को बिल्ड अप करने के लिए कितने काबोहाइडरेट की जरूरत होगी यह आप जरूर जानना चाहेंगे तो हम आपको बता दें कि एक ग्राम काबोहाइडरेट में चार कैलोरी होती है इस तरह से हर दिन आपको तीन हजार कैलोरी की आवश्यक्ता होगी आपके दैनिक कैलोरी सेवन में 45-55 प्रतिशत कैलोरी शामिल होती है ऐसे में हमें हर दिन 375 ग्राम काब्स हर दिन मिलते हैं हाला कि अपने fitness level, goals और metabolic rate के हिसाब से सभी का calorie intake अलग-अलग हो सकता है अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करे, शेयर करे और हमारा हाश्मी.com चैनल सब्सक्राइब करे, हन्यवाद